आज इंटरनेशनल नैश डे है और इस पर चर्चा की गई है। pgi के डॉक्टर हमारे साथ हैं अजय दसुया जी। सर, इस पे बात करें तो अभी पूरे पैनल ने एक डिस्कशन किया है, डॉक्टर ने अपनी राय दी। Fatty Liver की हम बात करें, ये डे मनाया जाता है स्पेशली। Fatty Liver क्या है, अगर आम भाषा में आप हमारे दर्शकों को बता सकें, और ये क्यों होती है?
I think आज हम जो यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं इंटरनेशनल नैश डे, ये पांचवा इंटरनेशनल नैश डे है। आ, ये एक मैंने बताया कि एक एनजीओ है जीएलआई या ग्लोबल लिवर इंस्टीट्यूट, उसने शुरू किया था और इसका कारण ये था कि ओवर the years हमने ये देखा कि Fatty Liver की जो समस्या है वो जनरल पॉपुलेशन में भी बढ़ती जा रही है। एक तो स्पेशल ग्रुप है कि जिनको रिस्क फैक्टर है उनमें Fatty Liver बहुत कॉमन है, जैसे कभी किसी को मोटापा है या वज़न किसी का ज़्यादा है, किसी को शुगर की प्रॉब्लम है, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, लिपिड्स उसके अगर ठीक नहीं है, तो उनकी उनमें तो Fatty Liver होने का बनता है कि क्योंकि जो एक्स्ट्रा फैट उनकी बॉडी में आ जाता है वो जब फैट के सेल आपके भर जाते हैं तो वहाँ से निकल के फिर वो लिवर में चला जाता है। तो वो जो फैट है बेसिकली चर्बी है, जो फैट है तो वो ये उसमें चला जाता है। लेकिन एक आम जनता जिसको ये रिस्क फैक्टर नहीं है, ये देखा गया कि उनमें भी Fatty Liver की समस्या जो है वो बढ़ती जा रही है और उसका जो कारण जो है वो तो सिर्फ एक ही है, उसको हम कहेंगे पुअर लाइफस्टाइल या अनहेल्दी लाइफस्टाइल। अनहेल्दी लाइफस्टाइल का मतलब है कि आजकल हम लोगों को के पास अपने लिए ही समय नहीं है, टाइम नहीं है। सुबह भागे भागे ऑफिस जाओ, शाम को भागे भागे थके थके ऑफिस से आओ और अपना खाना खाया सो गया। ना तो एक्सरसाइज के लिए टाइम है, जो भी काम करना है टीवी है, रिमोट से कर रहे हैं, कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं, मोबाइल पे बैठे हैं, तो hardly any physical activities left for all of us, that is number one. But जब ये फिजिकल एक्टिविटी तो नहीं हो रही, लेकिन जो हमारी इनटेक है, कैलोरीज की इनटेक है, खाने का इनटेक है, कैलोरी रिच फूड, वो कम नहीं हुआ है, वो उतना ही है। तो एक इम्बैलेंस क्रिएट हो जाता है आपका कैलोरी इनटेक में और जितना आप कैलोरीज को बर्न करते हैं, और वो जो इम्बैलेंस जब क्रिएट हो जाता है, एक्स्ट्रा एनर्जी आपकी बॉडी को मिल जाती है। वो जो एक्स्ट्रा एनर्जी है हमारी बॉडी में जाके फैट के फॉर्म में डिपॉजिट होती है। तो इनिशियली तो जो फैट के स्टोरेज के सेल्स होते हैं उसको हम टेक्निकली एडिपोज टिश्यू कहते हैं, वहाँ पे जाके वो डिपॉजिट होता है। लेकिन जब वो भर जाते हैं तो वो कहीं तो जाएगा ना शरीर में, तो सबसे पहले वो लिवर में जाता है, फिर हार्ट में जाएगा, पैंक्रियाज में, किडनीज में। तो ये सारे ऑर्गन्स मिलके फिर फैट की वजह से उसमें सूजन आनी शुरू हो जाती है, स्कारिंग होनी शुरू हो जाती है, धीरे धीरे करके उनको डैमेज आ जाता है। तो ये इम्बैलेंस की कहानी है बेसिकली।
डॉक्टर जी, अगर हम बात करें, सारे एस्पेक्ट पे इस पर बात की गई, लेकिन Fatty Liver में एक बड़ा चौंकाने वाली बात है ये कि बच्चों में भी ये होता है। अभी तक जो हम समझ पा रहे थे कि शराब के सेवन से जिन लोगों को भी होता है लिवर सिरोसिस या Fatty Liver, वो शराब का सेवन करते हैं, लेकिन बच्चों में क्यों हो रहा है और नए पेशेंट काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं?
या देखो, Fatty Liver की जब हम बात करें तो दो प्रमुख कारण बनते हैं। एक तो है उसको हम कहते हैं अल्कोहल एसोसिएटेड Fatty Liver, या जिनको शराब पीने से Fatty Liver होता है। लेकिन जिस Fatty Liver की हम बात कर रहे हैं वो है non alcoholic Fatty Liver disease. Non alcoholic का मतलब है बिना शराब पिए। और रिस्क फैक्टर की मैंने पहले ही आपको बताई कि शराब नहीं पीते हैं फिर भी Fatty Liver है, तो वो जो रिस्क फैक्टर थे उनकी वजह से हो रहा है। शराब पीता है तो उसको शराब की वजह से हो रहा है। कई बार ये दोनों का कॉम्बिनेशन भी होता है कि शराब भी पीता है आदमी, साथ में मोटापा भी है उसको, उसको डायबिटीज़ भी है, तो दोनों मिलके फैट कर रहे हैं। तो ये इनमें तो क्लियर है। अब रही बात जो आपने दूसरा क्वेश्चन पूछा कि बच्चों में भी ये प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है, yes, the answer is yes, because बच्चों में भी तो मोटापा बढ़ता जा रहा है, बच्चों की भी तो फिजिकल इनएक्टिविटी बढ़ती जा रही है। पहले अगर आप याद करें एटलीस्ट हमारे समय में और मे भी हो सकता है आपके समय में क्या होता था, शाम को स्कूल से आए, अपना बस्ता फेंका और प्ले ग्राउंड में खेलने चले गए। आजकल कहाँ जाते हैं बच्चे खेलने, कंप्यूटर के आगे, मोबाइल पे, गेम्स पे, रिमोट के साथ। तो I think that physical activity has gone. और घर में बैठे बैठे पिज़्ज़ा, बर्गर्स, कोक, ये सारा हाई कैलोरी रिच फूड जा रहा है। अरे फूड जा रहा है तो जाए, लेकिन उसको बर्न करना बहुत ज़रूरी है। तो वो इम्बैलेंस वाली बात है और ये इम्बैलेंस बच्चों में भी हो रहा है। बच्चों में भी मोटापे की प्रॉब्लम है, ओबेसिटी की प्रॉब्लम बढ़ रही है, बच्चों में इवन डायबिटीज़ की प्रॉब्लम भी आ रही है, और ये सारा मिलके ही उनमें Fatty Liver कर रहा है। तो as as you said, I think बच्चों में भी ये समस्या का कारण यही है, ये जो मेटाबॉलिक रिस्क फैक्टर कह लो या जो हमारा पुअर लाइफस्टाइल कह लो या अनहेल्दी लाइफस्टाइल कह लो, that is the only answer.
अच्छा, नॉर्थ की आपने बात की, पंजाब, Haryana और chandigarh में सबसे ज़्यादा Fatty Liver के पेशेंट आ रहे हैं, इसका रीज़न क्या है? और pgi में आप जिस तरह से केसेस देख रहे हैं, क्या रीज़न मानते हैं?
आप देखो, पंजाब में, chandigarh में अगेन हमारे पास दो तरह के लिवर की समस्याएं हैं। एक तो फिर मैं वही कहूँगा कि एक तो है जो शराब से जुड़ी है, उसको हम अल्कोहलिक लिवर डिजीज़ कहते हैं या अल्कोहल एसोसिएटेड लिवर डिजीज़ कहते हैं। उसमें भी शुरू में लिवर में फैट इकट्ठा होता है, फिर सूजन आती है, फिर लिवर में सिरोसिस हो जाता है, फिर लिवर में कैंसर भी हो सकता है। ये तो अल्कोहल की वजह से। और वो अभी भी हमारे पास pgi में जो लिवर के मरीज़ आते हैं, अगर आप मुझसे पूछोगे कि भाई सिरोसिस का सबसे कॉमन कारण क्या है जिसमें लिवर डैमेज हो जाता है या लिवर फेलियर हो जाता है, वो अभी भी शराब है, वो भी अभी भी अल्कोहल है, we are not denying that. लेकिन शराब जो नहीं पीते हैं उनमें जो समस्या आ रही है, हम आज उसकी बात कर रहे हैं, वो है non alcoholic Fatty Liver disease, और जिसकी सिवियर फॉर्म को हम नैश कहते हैं बेसिकली। तो वो समस्या जो है because of our poor lifestyle जो है वो भी बढ़ती जा रही है। अब रही बात कि भाई ये पंजाब और Haryana और chandigarh में ये समस्या क्यों है, एक तो यहाँ पे अल्कोहल कंजम्पशन तो this part of the country में I think आपको भी पता है कि थोड़ा बाकी पार्ट से शायद थोड़ा ज़्यादा है, तो अल्कोहल की समस्या तो शायद उसकी वजह से है। लेकिन ये non alcoholic Fatty Liver disease की समस्या इसलिए है कि इस पर भी बहुत ज़्यादा काम और स्टडीज़ हुई हैं। लोगों ने मेटाबॉलिक रिस्क फैक्टर्स को स्टडी किया है कि यहाँ की जनता को मोटापा कितना है, यहाँ की जनता को शुगर कितनी है, यहाँ की जनता को हाइपरटेंशन या ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम कितनी है, या लिपिड्स की प्रॉब्लम कितनी है, हार्ट की प्रॉब्लम कितनी है। तो एंड रिजल्ट या जो डाटा है वो यही कहता है कि यहाँ के लोगों को ये मेटाबॉलिक रिस्क फैक्टर्स ज़्यादा हैं। आपने देखा होगा यहाँ पे लोगों का वजन ज़्यादा है, खासकर अगर ओवरऑल वजन नहीं ज़्यादा है तो ये जो हमारे पेट के आसपास वाला जो पेट निकला हुआ है जिसको हम सेंट्रल ओबेसिटी कहते हैं, वो बहुत कॉमन है यहाँ पे। तो I think that is the major reason. तो because of these metabolic risk factors I think यहाँ पे Fatty Liver की प्रॉब्लम जो है वो ज़्यादा है।
सर, आप लोगों को भी अवेयर कर रहे हैं हमारे थ्रू, आप उन लोगों से क्या कहना चाहेंगे जो व्यूअर्स देख रहे हैं कि इस बीमारी से, Fatty Liver से कैसे बचा जा सकता है और वो कैसे अवेयर रहें इस बीमारी से?
आई थिंक इसमें दो ही तरीके हैं। एक तो है उसको हम कहेंगे प्रिवेंटिव एस्पेक्ट कि अपना लाइफस्टाइल हेल्दी रखो और अपने आप को इस बीमारी से बचा लो, तो उसको तो प्राइमरी प्रिवेंशन हम कहेंगे। कहने का मतलब है हेल्दी लाइफस्टाइल का मतलब है कि अच्छा खाओ, अच्छी एक्सरसाइज करो, अपना body weight ideal body weight रखो, अपने को शुगर मत होने दो, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम ना होने दो। लेकिन अगर because of whatever reasons आपकी फैमिली में भी कई बार डायबिटीज़ की प्रॉब्लम होती है, ब्लड प्रेशर की है, आ, और अगर आपको मोटापा है और आपको Fatty Liver हो गया है, तब भी घबराने वाली बात नहीं है। सारे Fatty Liver एक जैसे नहीं होते। रादर मैं मैसेज ये भी जा-, देना चाहूँगा कि ज़्यादातर लोगों में Fatty Liver जो है वो बिनाइन होता है। बिनाइन का मतलब है आपके लिवर को बहुत ज़्यादा डैमेज नहीं करेगा, थोड़ा करेगा। लेकिन वन थर्ड या one quarter of these patients में सिवियर डिजीज़ हो जाती है, जिसको हम नैश कहते हैं, या फाइब्रोसिस आ जाता है या सिरोसिस आ जाता है, तो भी घबराने वाली बात नहीं है। उसके लिए एक तो अपना लाइफस्टाइल इम्प्रूव करो, उससे भी फैट कम होता है। अगर अपना वजन बढ़ गया तो उसको कम करो, उससे भी फैट कम होता है, उससे भी लिवर की सूजन कम होती है, उससे भी लिवर की फाइब्रोसिस कम होती है। और आजकल फिर हमारे पास कुछ दवाइयाँ हैं जिनसे हम जो है इसका फाइब्रोसिस को या इन्फ्लेमेशन को जो है कम करने की कोशिश करते हैं। Thank you very much. Thank you.
तो pgi के डॉक्टर हैं अजय दसूजा ने बताया कि पंजाब, Haryana और चंडीगढ़ में अगर हम बात करें तो Fatty Liver की समस्या बढ़ती जा रही है और pgi में लगातार इसके पेशेंट पहुंच रहे हैं। उन्होंने इससे बचने का सिर्फ एक ही तरीका बताया कि अपना लाइफस्टाइल बदलें, अपना तौर तरीका बदलें और अपने लिए कुछ समय ज़रूर निकालें। कैमरामैन जशनप्रीत के साथ भगवत सिंह, पंजाब केसरी, Jagbani टीवी, चंडीगढ़।